हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study inter में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग class 12th यानी कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए chemistry के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का Chapter Wise तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का 22 नंबर वीडियो है। Chemistry के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए 21 वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं, जिसमें आपको बता दें चैप्टर 1 से चैप्टर 11 तक के सभी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का Chapter Wise तैयारी मेरे द्वारा करवाया गया है। तो अगर आप अभी तक इस सभी 21 वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के ज़रूर देख लीजिएगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में आपका जो 12 नंबर चैप्टर है, जिसका नाम है aldehyde ketone and carboxyl acid, इस चैप्टर से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। तो लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि पेंटेनॉन किस प्रकार की समावयवता प्रदर्शित करता है। तो एक का यहाँ पर आपका जो है डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे उपयुक्त सभी। That means pentanone जो है वो श्रृंखला समावयवता भी प्रदर्शित करता है, स्थान समावयवता भी प्रदर्शित करता है और क्रियात्मक समावयवता भी प्रदर्शित करता है। तो उपयुक्त सभी यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे, ये आपका 2 नंबर क्वेश्चन होना चाहिए, बट जो है बाय मिस्टेक ये 3 लिखा हुआ है, ये मानिए 2 नंबर क्वेश्चन है। 2 नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है निम्न में से कौन गर्म करने पर या आसवन करने पर आपको बताना है कि फॉर्मल्डिहाइड नहीं देगा। फॉर्मल्डिहाइड कौन सा जो है गर्म करने पर और आसवन करने पर नहीं देगा। तो यहाँ पर जो आपका 2 का जो सही आंसर होगा वो डी होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पैरा फॉर्मल्डिहाइड यहाँ पर, सॉरी पैरा फॉर्मल्डिहाइड यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। क्या होगा? Para formaldehyde. नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है 3 नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि टोलुइन का क्रोमिल, टोलुइन का क्रोमिल क्लोराइड की क्रिया से बनती है, क्रोमिल क्लोराइड की क्रिया से क्या बनती हैं। तो 3 का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे बेंजल्डिहाइड। कौन? तो बेन, बेंजल्डिहाइड यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे आपके 4 नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। 4 नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि निम्न में से किसका ऑक्सीकरण समतुल्य आपको बताना है कि कार्बोनिल यौगिक देता है। कौन सा जो, किसका जो है ऑक्सीकरण समतुल्य जो है वो कार्बोनिल यौगिक देता है। तो चार का ए ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, याद रखेंगे two hydroxy protein propene, two hydroxy propene यहाँ पर आपका जो है बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके पाँच नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि सामान्य सूत्र C N H two N O two का खुली श्रृंखला के लिए हैं। खुली श्रृंखला किसके लिए हैं? तो यहाँ पर आपका पाँच का बी ऑप्शन जो है सही होगा, याद रखेंगे कार्बोक्सिल अम्ल के। यहाँ पर कार्बोक्सिल अम्ल जो है बिल्कुल ही सही आंसर होगा। आपको बता दें कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए अगर आप अभी तक हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से मोबाइल ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर आपको इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए सभी सब्जेक्ट के महत्वपूर्ण सब्जेक्टिव क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, quick revision notes, class notes, model paper का PDF आपको बिल्कुल फ्री में मेरे मोबाइल ऐप पर मिल जाएगा। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। दो मोबाइल ऐप है, एक में तो आपका ये, ये PDF सब मिलेगा और एक में वीडियो लेक्चर्स, इसके बाद आपका Online Test, सारा सुविधा आपको मिलेगा। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। नहीं तो प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे LGR Study App तो वहाँ से भी आपको मिल जाएगा। चलिए देखते हैं छः नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि ससिटिल ब्रोमाइड की C H three M G I की अधिकता में तथा बाद में संतृप्त N H four C L विलयन से क्रिया करने पर उत्पाद देगा। क्या उत्पाद देगा? तो छः का यहाँ पर आपका जो है ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे two methyl propane two ol यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आप जो है सात नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि कीटोन से साइनोहाइड्रिन का बनना एक उदाहरण है। किसका उदाहरण है? आपको क्या करना है, कीटोन से साइनोहाइड्रिन का जो बनना है वो किसका उदाहरण है? तो यहाँ पर आपका सात का जो सही आंसर होगा वो बी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे न्यूक्लियोफिलिक योग का। किसका? न्यूक्लियोफिलिक योग यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आप जो है आठ नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि ओपेनायर, ओपेनायर ऑक्सीकरण उत्क्रम विधि है। ओपेनायर ऑक्सीकरण उत्क्रम विधि जो है वो किसका है? तो आठ का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे मीरविन पोंडोर्फ वर्ली अपचयन का यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे आप जो है नौ नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन, नौ नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि बेंजल्डिहाइड अल्कोहलीय एच सी एन से क्रिया करके देता है। बेंजल्डिहाइड जो है वो यहाँ पर आपको बताना है कि अल्कोहलीय एच सी एन से क्रिया करके क्या देता है। तो नौ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे C six H five C H O H into C N यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आप जो है दस नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि अल्डिहाइड का कीटोन क्रिया नहीं करते हैं। अल्डिहाइड व कीटोन जो है वो क्रिया नहीं करते हैं। किससे क्रिया नहीं, किसके साथ जो है क्रिया नहीं करते हैं, कौन कौन? तो अल्डिहाइड व कीटोन किसके साथ जो है क्रिया नहीं करते हैं। तो दस का डी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे डाई हाइड्रोजन सोडियम फॉस्फेट के फॉस्फेट के साथ यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे आपके ग्यारह नंबर क्वेश्चन को, बोला जा रहा है कि निम्न में किसमें एल्डोल संघनन होता है। निम्न में किसमें जो है एल्डोल संघनन होता है। तो ग्यारह का जो यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा वो डी होगा, that means C H three C H two और सी एच ओ यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे बारह नंबर क्वेश्चन। बारह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि बहुलीकरण के परिणाम से यहाँ पर आपको बताना है कि पैरा एल्डिहाइड बनता है। तो यहाँ पर कौन सा यहाँ पर आपका जो सही आंसर है, तो बारह का ए ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे C H three C H O के बहुलीकरण से आपको पता होना चाहिए, इसके परिणाम से जो है पैरा एल्डिहाइड जो है बनता है। नेक्स्ट देखेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन। तेरह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि aromatic aldehyde C N minus ion की उपस्थिति में यहाँ पर आपको बताना है कि एसिलोइन देता है, यह अभिक्रिया कहलाती है। यह अभिक्रिया क्या कहलाएगी? तो तेरह का जो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे बेंजोइन संघनन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे चौदह नंबर क्वेश्चन, पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सी विधि का प्रयोग कीटोन से यहाँ पर आपको बताना है कि हाइड्रोकार्बन में परिवर्तन में किया जाता है। हाइड्रोकार्बन में आपको बदलना किसको, तो कीटोन को। तो यहाँ पर कौन सा जो है विधि का उपयोग होगा, विधि का प्रयोग होगा, तो चौदह का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे वोल्फ किश्नर उपचयन, वोल्फ किश्नर उप, उपचयन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके पंद्रह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि एसिटल्डिहाइड का एस ई ओ टू के साथ ऑक्सीकरण पर बनता है। तो पंद्रह का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्लाइऑक्सल यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे आपके सोलह नंबर क्वेश्चन को। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि एसीटोन सांद्र H two S O four के साथ गर्म करने पर देता है। जब आप क्या करेंगे, एसीटोन सांद्र H two S O four के साथ जब आप गर्म करते हैं तो क्या देगा? तो सोलह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, याद रखेंगे मैसीटिलीन देगा। क्या देगा? तो मैसीटिलीन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे सत्रह नंबर क्वेश्चन। सत्रह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि एसीटो फिनॉन से आपको बताना है कि एसिटल्डिहाइड के पृथक्करण में जो है अभिकर्मक प्रयोग किया जाता है, कौन सा अभिकर्मक यहाँ पर प्रयोग किया जाएगा। तो सत्रह का जो ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे N A H S O three यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे अट्ठारह नंबर क्वेश्चन। अठारह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि नाभिक स्नेही योग निम्न में सर्वाधिक अनुकूल हैं। नाभिक स्नेही योग जो है निम्न में से किसमें जो है सर्वाधिक अनुकूल हैं। तो अठारह का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा। That means याद रखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि C H three C H O यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं आपके उन्नीस नंबर क्वेश्चन को। उन्नीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा आयोडोफॉर्म परीक्षण नहीं देता है। आयोडोफॉर्म परीक्षण निम्नलिखित में से कौन जो है वो नहीं दे सकता है। तो उन्नीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका डी होगा, याद रखेंगे पेंटेन थ्री ऑन यहाँ पर ऑन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे बीस नंबर क्वेश्चन को। बीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि अल्कील अल्कोहल को यहाँ पर आपको क्या करना है, एक्रोलिन में परिवर्तित करने वाला जो अभिकर्मक है वो निम्नलिखित में से कौन सा है। तो बीस का यहाँ पर आपका जो है सी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे एम एन ओ टू जो है बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग इक्कीस नंबर क्वेश्चन। इक्कीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि किस में तानु एन ए ओ एच की उपस्थिति एल्डोल संघनन देता है। एल्डोल संघनन कौन सा जो है देता है। तो इक्कीस का डी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, याद रखेंगे एसिटल डिहाइड व फॉर्मल डिहाइड का मिश्रण यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे देखते हैं और 22 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। पूछा जा रहा है कि एल्यूमिनियम इथॉक्साइड की उपस्थिति में यहाँ पर आपको बताना है कि अल्डिहाइड ईस्टर में परिवर्तित हो जाता है। अल्डिहाइड जो ईस्टर में परिवर्तित हो जाता है किस अभिक्रिया के द्वारा। तो 22 का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, याद रखेंगे टिसेक्नो अभिक्रिया यहाँ पर आपका बिल्कुल ही टिसेक्नो अभिक्रिया जो है सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे आपके तेईस नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि केसीएन के साथ गर्म कर अम्लीकरण के द्वारा जो है आपको बताना है कि साइनोहाइड्रिक बनने के लिए, साइनोहाइड्रिक बनने के प्रति सबसे अधिक क्रियाशील यौगिक जो है वो निम्नलिखित में से कौन सा है। तो तेईस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। That means यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पी हाइड्रोक्सी बेंजल डिहाइड आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके 24 नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। बोला जा रहा है कि निम्न में से कौन सा यौगिक 50 प्रतिशत सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन से क्रिया करके अपने यहाँ पर आपको बताना है कि अपने अल्कोहल हल तथा अम्ल देता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो ये 24 नंबर है, हाँ 24 नंबर क्वेश्चन का जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो बी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे बेंजल डिहाइड। बेंजल डिहाइड यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर अपने 25 नंबर क्वेश्चन को, बोला जा रहा है कि निम्न में किस अभिक्रिया में कार्बन कार्बन के बीच बंधन नहीं बनता है, कार्बन कार्बन के बीच बंधन नहीं बनता है। तो 25 का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे कैनिजारो अभिक्रिया यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे 26 नंबर क्वेश्चन, बोला जा रहा है कि कैल्शियम फॉर्मेट का शुष्क स्वत्रण देता है, कौन देता है? तो 26 का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे एच सी एच ओ यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर 27 नंबर क्वेश्चन, बोला जा रहा है कि निम्न में किस प्रतिक्रिया से किसी कार्बनिक यौगिक में कार्बन की संख्या नहीं बढ़ती है। तो 27 का जो बी ऑप्शन है यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही हो जाएगा, याद रखेंगे कैनिजारो अभिक्रिया यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आप 28 नंबर क्वेश्चन, बोला जा रहा है कि निम्न में किस यौगिक के अवतरण से प्राइमरी अल्कोहल नहीं बनता है। तो 28 का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे प्रोपेन टू वन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग 29 नंबर क्वेश्चन, पूछा जा रहा है कि एल्डिहाइड तथा कीटोन के बीच अंतर किया जा सकता है, किससे आप जो है अंतर कर सकते हैं। तो 29 का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, याद रखेंगे फेहलिंग्स घोल से। किससे? तो फेहलिंग्स घोल से आप इस दोनों के बीच जो है अंतर स्पष्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर जो है 30 नंबर क्वेश्चन, पूछा जा रहा है कि निम्न में कौन आयोडोफॉर्म जांच तथा फेहलिंग्स जांच दोनों ही दे सकता है। तो 30 का डी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, याद रखेंगे इथेन इथेनल यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए, और अगर आप अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। और इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मोबाइल ऐप जो लोग डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR study देखते रहिए।